नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel Learn With Apurve पे। मैं आज आपको डेफिनेट इंटीग्रल ट्रिक्स कुछ बताने जा रहा हूँ। अगर आप किसी भी TGT maths के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये ट्रिक्स आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली हैं, ठीक है। तो हम नंबर एक प्रॉपर्टी पहले सीखेंगे, ठीक है। पहली ट्रिक कह सकते हैं इसे, या एक ये बेसिक सी प्रॉपर्टी है जिसको अगर आप डायरेक्ट याद रखते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चन आप बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं, ठीक है। तो प्रॉपर्टी क्या है, integral a to b f of x divided by f of x plus f of a plus b minus x, ठीक है। जो लिमिट्स दी गई हैं उनको ऐड करके माइनस एक्स किया गया है इस वाले में, ठीक है। एफ ऑफ एक्स बटे में f of x plus f of a plus b minus x d x, इस तरह से हो इंटीग्रल, तो इसकी वैल्यू हमेशा b minus a by two आती है, ठीक है। बी माइनस ए यहाँ पे क्या है, जो लिमिट्स दी गई हैं, ठीक है, upper limit minus lower limit by two, यही हमेशा आंसर होता है। तो इस तरह का कोई भी क्वेश्चन हो आप इसको बहुत ही आसानी से इस तरह से देख सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे कैसे पहचानेंगे कि इस तरह का कुछ बन रहा है कि नहीं, तो सबसे पहले ये देखिए आप ध्यान से कि ऊपर एक चीज़ लिखा हुआ है और नीचे दो है, ठीक है। ऊपर एफ ऑफ एक्स बटे में f of x plus f of a plus b minus x, मतलब ऊपर एक है नीचे दो टर्म है, मतलब कुछ वन बाई टू टाइप का अगर आपको कोई क्वेश्चन दिखेगा, ठीक है, वन बाई टू टाइप का कुछ सिमेट्री अगर बन रही हो, वन बाई टू टाइप की सिमेट्री बन रही हो, तब आप वहाँ पे ये चीज़ सोच सकते हैं कि ये वाली प्रॉपर्टी हो सकता है लगे। फिर आप चेक करेंगे कि ये लगेगा कि नहीं, तो कैसे चेक करेंगे, चलिए कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। देखिए पहला सवाल, इंटीग्रल जीरो से two a f of x divided by f of x plus f of two a minus x, ठीक है। करना क्या है, यहाँ पे देखा हमने कि नीचे वाला जो होता है सेकेंड टर्म, उसमें क्या होता है, एफ ऑफ दोनों लिमिट्स का सम माइनस एक्स, अगर इस तरह से लिखा हुआ है तब ये वाली प्रॉपर्टी अप्लाई होगी। तो हम पहले तो यहाँ पे देखेंगे कि दोनों लिमिट्स का सम अगर हम करें तो क्या आता है, टू ए, ठीक है। तो क्या यहाँ पे f of two a minus x है नीचे, हाँ है। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि आंसर आएगा two a minus zero by two, तो टू से टू कट जाएगा, बचेगा ए, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए, ठीक है। बहुत ही आसानी से आप इस तरह के क्वेश्चंस कर सकते हैं। चलिए ये तो बेसिक सा फॉर्मूला ही लिखा हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, लिमिट्स का सम करके देखेंगे। वन बाई टू टाइप का देखिए इसमें दिख रहा है, ऊपर एक नीचे दो, ठीक, वन बाई टू टाइप की सिमेट्री दिख रही है। दोनों लिमिट्स का सम करिए, pi by two plus zero क्या आएगा, पाई बाई टू। तो क्या यहाँ पे आपको एफ ऑफ एक्स बटे में f of x plus f of pi by two minus x है या नहीं, ये हम देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या इसको हम sine pi by two minus x लिख सकते हैं, तो देखिए sine pi by two minus x he cos x होता है, इसका मतलब ये f of pi by two minus x ही लिखा हुआ है, मतलब लिमिट्स का सम माइनस एक्स करके लिखा हुआ है, ठीक। जैसा हमारा फार्मूला था सेम टाइप का बन रहा है, ठीक है। मतलब कह सकते हैं कि f of x divided by f of x plus f of Pi by two minus x, ये इस तरह का बन रहा है और लिमिट हमें दी गई है जीरो से पाई बाई टू, लिमिट का सम करेंगे तो क्या आ रहा है पाई बाई टू, ठीक है। तो सेम फार्मूला बन रहा है, इसका मतलब इसमें भी ये वो चीज़ हम अप्लाई कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा pi by two minus zero by two, ठीक है। जीरो है तो चाहे घटाओ चाहे ना घटाओ, तो डायरेक्ट क्या आ जाएगा पाई बाई फोर, और ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। देखिए सेम चीज़ है, बस रूट में दे दिया गया है कॉस एक्स कॉस एक्स, तो ये दोनों एफ ऑफ एक्स हो गए, ठीक। ऊपर एक है नीचे दो है, वन बाई टू टाइप की सिमेट्री बन रही है, तो हम सोच सकते हैं कि वो प्रॉपर्टी यहाँ पे लग सकती है, ठीक। अब यहाँ पे देखिए साइन एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, cos x cos pi by two minus x, यहाँ पे भी क्या आ रहा है सम दोनों का पाई बाई टू ही आ रहा है, ठीक है। तो क्या इसको हम f of x f of pi by two minus x लिख सकते हैं? हाँ लिख सकते हैं। इसका मतलब यहाँ पे भी आंसर क्या हो जाएगा pi by two minus zero by two आ जाएगा पाई बाई फोर, और ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। और क्वेश्चंस देखेंगे। चलिए ये क्वेश्चन देखते हैं। जीरो से पाई बाई टू लिमिट्स को हम सम करेंगे तो क्या आ रहा है पाई बाई टू, कॉस की पावर फोर एक्स, कॉस की पावर फोर एक्स, ठीक, प्लस साइन की पावर फोर एक्स। तो साइन एक्स को हम cos pi by two minus x लिख सकते हैं, जैसे हमने पीछे देखा हुआ है, ठीक। तो पावर से यहाँ पे डरने की जरूरत नहीं है, सेम पैटर्न बन रहा है, इसका मतलब यहाँ पे भी क्या बन रहा है f of x plus f divided by f of x plus f of pi by two minus x, ठीक, इस टाइप का बन रहा है। यहाँ पे है क्या फॉर्मूला जो था हमारा f of x divided by f of x plus f of a plus b by minus x, ठीक है। इस तरह का ये वाला जो हमने प्रॉपर्टी पढ़ी है सेम चीज़ यहाँ पे भी फॉलो हो रहा है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फिर से answer pi by two minus zero by two pi by four हो जाएगा। तो यहाँ पे ये वाला आंसर हो जाएगा, ठीक। यहाँ पे देखिए टेन एक्स नीचे टेन एक्स फिर यहाँ पे कॉट एक्स, ठीक है। तो कॉट एक्स को क्या tan pi by two minus x लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं tan pi by two minus x, और लिमिट्स का सम क्या आ रहा है, फिर से पाई बाई टू आ रहा है, इसका मतलब यहाँ पे भी वो प्रॉपर्टी अप्लाई हो जाएगी, हो जाएगा pi by two minus zero by two pi by four, ठीक। तो ये हो गया आपका आंसर। चलिए अगला देखते हैं। यहाँ पे देखिए जीरो से पाई बाई टू, यहाँ पे भी सम करके हम देखेंगे आ रहा है पाई बाई टू। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा डिफरेंट है, वन वन, ठीक, f of one pi by two plus one तो ये दिख नहीं रहा है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा हम अगर आगे बढ़ेंगे इसको देखिए जीरो से pi by two one one plus tan को हम क्या लिख सकते हैं, sine x divided by cos x लिख सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा sine x divided by cos x. इसको सॉल्व करेंगे जीरो से पाई बाई टू, ठीक। कॉस एक्स ऊपर जाएगा एलसीएम लेने के बाद तो क्या आ जाएगा कॉस एक्स, और नीचे सॉल्व करने के बाद cos x plus sine x. तो देखिए ये भी पुराने वाले की तरह बन गया। इसको थोड़ा सा हम आगे बढ़ेंगे, फिर से हमें वही पैटर्न मिल गया, f of x f of x plus f of x, दोनों को ऐड करने पे पाई बाई टू आ रहा है, तो f of pi by two minus x है ये। तो यहाँ पे फिर से क्या हो जाएगा आपका pi by two minus zero by two pi by four, ठीक है। तो फिर से आंसर ये हो गया। तो इस तरह से हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इस प्रॉपर्टी से। कुछ क्वेश्चन और देख लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे है इंटीग्रेशन पाई बाई एट से three pi by eight cos x divided by cos x plus sine x, ठीक। यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, लिमिट्स का सम करेंगे, three pi by eight plus pi by eight हो जाएगा four pi by eight, four pi by eight का मतलब हो गया पाई बाई टू, ठीक है। तो क्या ये f of pi by two minus x है? हाँ, इसको हम लिख सकते हैं cos pi by two minus x, ठीक है। इसका मतलब फिर से वो वाला फॉर्मूला हमारा अप्लाई हो जाएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा three pi by eight minus pi by eight divided by two. यहाँ पे ऑप्शंस मैंने नहीं लिखे हैं, ऑप्शन की ज़रूरत नहीं है, आप बिना ऑप्शन के भी कर सकते हैं, ठीक है ना। आंसर से आपको मतलब है, कैसे लाएंगे, देखिए यहाँ पे three pi by eight minus pi by eight मतलब क्या हो जाएगा टू पाई बाई एट, ठीक। और बट्टे में दो था ही, तो ये वाले दो से ये वाला दो कट जाएगा, आ जाएगा आपका आंसर पाई बाई एट, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। एक और क्वेश्चन देखते हैं, ये लास्ट रहेगा। यहाँ पे देखिए इंटीग्रेशन फोर से टेन है, x square d x divided by x square minus two x, two नहीं है ये ट्वेंटी एट है, twenty eight x plus one ninety six plus x square, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए f of x equal to x square है, फिर यहाँ पे भी एफ ऑफ एक्स है, एक टर्म और है वन बाई टू टाइप का यहाँ पे भी बन रहा है, ठीक है, ऊपर एक टर्म नीचे दो टर्म। तो हम ये पे यहाँ पे ये देखेंगे कि पहले तो इसको हम सम करेंगे, ठीक, ये आ रहा है फोर्टीन, इसका मतलब f of fourteen minus x, यहाँ पे अगर ये वाला term f of fourteen minus x बनता है तो हमारा वो वाला फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा। तो क्या ये फोर्टीन माइनस एक्स है या नहीं है, ये हमें देखना है, ठीक है। तो f of x equal to क्या है, एक्स स्क्वायर, तो f of fourteen minus x equal to क्या आ जाएगा, फोर्टीन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। क्या ये फोर्टीन माइनस एक्स का होल स्क्वायर है? जी हाँ है। कैसे पता चलेगा, देखिए क्या आएगा, फोर्टीन का स्क्वायर, तो फोर्टीन का स्क्वायर यहाँ पे है, ठीक, एक्स का स्क्वायर तो एक्स का स्क्वायर यहाँ पे है, ठीक है। फिर टू ए बी करेंगे तो चौदह दूना अट्ठाईस माइनस अट्ठाईस एक्स भी यहाँ पे है, इसका मतलब ये इसका स्क्वायर है। तो यहाँ पे एफ ऑफ एक्स बटे में क्या है, f of x plus f of fourteen minus x, ठीक है। तो सेम फार्मूला फिर से यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा आपका, b minus a by two, b है टेन ए है फोर, हो जाएगा सिक्स बाई टू, आंसर आ जाएगा थ्री। तो आपको ये ट्रिक्स अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।
क्योंकि आगे मैं ऐसे ढेर सारी वीडियोज़ लेके आने वाला हूँ। धन्यवाद।